वैसे तारीक में हमेशां बेस्ट डिफेंस जो दिया जाता है कि यू अक्यूजर अक्यूजर जब बीबी साहबा के जबाने में शहीद भुटो का हुआ था इंसिडेंट तो इनने बीबी पर मुझे पर इजाम लगा है तो बीबी ने कहा था कि यू गेट भुटो यू गेट अनाद भुटो एक भुटो को आप शहीद करके दूसरे भुटो की आप खुमत गिराना जाते हैं तो ये थर्ड वर्ल पॉलिटिक्स का एक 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 अनफॉर्चिनेट जिसे कहलें आप ट्राइजडीज हैं और पाकिस्त में तो बड़ी ट्राइजडीज से भरा हुआ है और हम इसको अगर इतना ही बहादर है तो आजाए ना आके कोट्स में प्यार हो जाए वहां हमारे सामने आजाए इतनी कमर खराब है तो वहां डिस्कोंस तो हो रहे हैं उसके तो आप देख रहे हैं यहां दुनिया में कम्म किशन रेवलूशन हैं हर जगा हर चीज में बरहल पाकिस्तान में और बड़े मसलें मेरी नजर में इस वकद एकानमी जो है वो बड़ा इशू है डार साब खुच फरार हो गए हैं और जिसे कहते हैं कि एक जख्मी पाकिस्तान को छोड़ गए हैं मैंने शुरू से ही कहा थ तारीक ने शाबित कर दिया है कि इनको ना हकूमत करनी आती है ना यह संबाल सके अब हालात यह हैं कि इकनामिक मेल्डाउन आ रहा है इसके बावजूद कि जब हमें हकूमत मिली थी मुश्रफ साब की तो वो 19 मिलियन पे था हमारा एक्सपोर्ट ट्रेक्स्टाइल का और उसको हम सिर्फ टेक्स्टाइल को हम 26 बिलियन पे ले गए मर्जूमत 30 बिलियन पे ले गए अमर इसके बावजूद के ऑईल जो था वो 164 पे हमें मिला इनको ऑईल मिला 32 डॉलर्स पे और इनने वो जो है उसकी अड्वांटेज पासडाउन नहीं किया वो उसको यह टैक्स कलेक्शन में कलेक्ट करते रहे फ्यूल प्राइस बढ़ा के यह टैक्स के मद में उसको लेते रहे एकॉनमी को इनने बूश नहीं दिया इनने एकनॉमिक ग्रोथ नहीं की एकनॉमिक ग्रोथ करके उससे टैक्स लेते वो तरीका था पाकिस्तान की एकॉनमी को आगे बढ़ने का हैं तो हर दुनिया में इस फखट तो एकनॉमिक इशू है ना पूरी दुनिया में एकनॉमिक इशू है अगर आज हमारे यह लॉलेस्नेस है या बचो यूथ को हमारी जरुत है नोकरियों की तो सारे एकनॉमिक ग्रोथ से problem solve हों है ना इनको एकना में growth की सोच है ना समझ है road बना लेने से तो कुछ नहीं होता सवाल है कि वो road पे कहां से development के prices जो हम दे रहे हैं road बनाने की करसा कैसे वापस जाएगा कैसे दिया जाएगा और अब ये मैं आपको अभी से आगा कर दिया देता हूं कि ये अब कहेंगे कि जी ये चुक्के हमें निकाला गया इसकी वएसे economy जो है वो collapse कर रही है हलांके हमारे जमाने में भी तो यूसरुजा को प्राइम मिनिस्टर को घर भेज़ दिया गया था उसके बावजूद कोई economic मुश्किल नहीं आई थी वो स्मूछ चल रहा था तो ये ही मेरा आज का message है आपके लिए के प्राइब के नारा नहीं अफ जरदारी के खलाफ हम लोग मेडान में निकलेंगे तो आसिफ अल्य जरदारी साहब इस पे क्या कहेंगे जोमरान खान ने दो तीन से लिए में पाल पाल्दी तो केपिके में जा रहा हूं नहीं वो कहते हैं कि हमारा जल्सा बहुत अच्छ ज जलसे में वहां उतनी नहीं आती है उनके कहने से क्या होता है वो तो वक्त एलेक्शन बताएगी जी जी और केपिके में सवाए एक ब्रिज के मुझे और तो कोई डिवलिप्मेंट उनकी नजब नहीं आती वो नया पाकिस्तान बना रहे हैं नया केपी तो नहीं नज़रा स्वाराम होगे है यह कहा गया कि हमारी पहली बारी आप लोगे सब्सक्राइब के यह अंदर के कमिटमेंट है के मुस्लम लीग ले साथ आप की अंदर खाते कमिटमेंट है आप यह और हम भी एक साथ रहेंगे अलेक्शन में जाजिए साथ चैसे पो नहीं सकता ना आप कि अगर हम जीते हों या कहीं नहीं आ रहे हूं ऐसी चीटे हैं जहां नवे जार वोट लिया हमने इनने एक लाग चाली सजार एक लाग पचास जार वोट लिया है यह कि उस टाइम फ्रेम में जाल नहीं सकता एक लाग चाली सजार वोट डल नहीं सकता एक कैनिडेट को सब्सक्राइब के साथ दूसरे दोस्तों के साथ मिल के है तो आज एमक्यों ने वाक आउट किया है सपोर्ट नहीं की क्या हमारे बिलों को और दूसरे कुछ दोस्तों ने जो हमेशा हम हमारे साथ होते हैं उनने भी अब अलेक्शन का जमाना है एक दूसरे के साथ हमने एलेक्शने लड़नी है तो शायद उस बात पर या फिर कोई चमक नज़रा आगई कहीं कुछ की कुछ रीजन पर तो उन साथियों को बेन का आप करें आप नाम लड़ पताएं का यह काम भी मेरा है एक सब्सक्राइब मेरा क्वेस्टेन आप इंतखाबात में सुर्प साल से भी गम वक्त रहागिए बिलावल भुटो जर्दारी खुद भी मैदाने अमल में उत्रे में हैं लेकिन हालिया इंतखाबात में अवाम ने एकसर मुस्तर्द कर दिए पर पार्टियों के ने एक सो बीस कोई जो है वो परेमीटर्स नहीं हैं आप अगर बाइलेक्शन करा लें मेरी बेहन ने एक लाक पंद्रा हजार वोट लियें नवापशा से वहां मुस्लिम लीग को बिजवा दें मैं देखता हूं कितने वोट लेती है तो यह तो इस हलके में हमने तीस साल से एक बल्ब भी नहीं लगा है इनने इस एक मेने में 80.000 रुपे का खर्चक कर दिया उसी हलके में तो उसके बाद पैसे की कोई इनको कमी नहीं थी कुछ इनको मसला नहीं था कोई इनको रोक निए रहा था था तो इसी इतने आप इमरान खान ने भी तको खास इंप्रूमन्ट नहीं की कि इढ़्याम के लें कि शुआ कि दुए लेंडेन ही कि जुआए पाकिस्तान को मानता नहीं कि पाकिस्तान की कुरवानियों को आलमिस सर्धफाण नहीं माना जा रहा है तो इस हवाले से क्या कह standards क्या का सुगिए आपлять हम प्राजिक में लोऑ मांँ के ल Earth Day Road 맛있 कि फॉर्न मिनिस्टर ही नहीं था, तीन साथ से हम कह रहे हैं कि फॉर्न मिनिस्टर तो लगाओ, अब आके खुषाज़ साब को लगाया है, जब दुनिया को पता हो कि आट महीने बाद यह फॉर्न मिनिस्टर नहीं होगा, तो क्या सीरुसली उन से डायलॉग करेंगे, उनको यह भी नहीं पता कि हुकुमत होगी या नहीं होगी तो इनने अपना केस पाकिस्तान का केस पुपस्फुली भी किया है मैं पहले कैच अगा हूं कि यह इंडियन लॉबी के साथ मिले हुए हैं इनने एक इंडियन माइंसेट बिजनस माइंसेट क्रियेट किया है कि जी अक्रा साथ प्राइब चाहता हुआ है अपने दोर में और अब भी मेरी यही सोच है अग्जादर आसिफ ली जडर्दारी कमालिया में मौझूद थे उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू कि और साथ पर वेस्ट मुश्रणकी जाने जाने वाले सवालात का जवाब दिया